हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज मैं आपको एक ऐसी कहानी बताने वाला हूँ जिस कहानी से आप ये सीख जाएंगे कि हमें सीखने के लिए किसी और के ऊपर डिपेंड रहने की कोई आवश्यकता नहीं है। जब तक हम अपने कदम नहीं बढ़ाएंगे, जब तक हम अपने पंख नहीं फड़फड़ाएंगे, हम चीज़ों को नहीं सीख पाएंगे। अगर आप कोई कार्य के लिए किसी के ऊपर निर्भर हो, आश्रित हो, तो आज से अगर वो संभव है तो उनका आश्रय लेना बंद करें। खुद से छोटा-छोटा स्टेप लें और कोशिश करें कि वो कार्य आप खुद कर पाएँ। अगर आप एक स्टूडेंट हैं और आप अपने पढ़ाई के लिए अपने टीचर पे डिपेंड हैं, तो उसके साथ-साथ अब धीरे से ये समय आ गया है कि अब चीज़ों के लिए आप खुद से आत्मनिर्भर बने। अगर आपके शिक्षक किसी कारणवश आपकी क्लास नहीं आ पा रहे हैं, क्लास नहीं ले पा रहे हैं, तो इस बात पे हाथ पे हाथ धरे मत बैठे रहिए कि सर ने तो क्लास नहीं ली, सर ने तो सिलेबस कंप्लीट नहीं किया, तो हम कहाँ से पढ़ते। अब आपको समय है कि आप अपना काम खुद से करने लगें। अगर आप एक छोटे बच्चे हैं और अपने माता-पिता पे डिपेंड हैं, तो कुछ कोशिश तो करिए कि असल में आप एक ही कदम आगे बढ़ाते जाएंगे और उन सब कार्य को जिसके ऊपर आज के समय में आप अपने पिता या माता पे आश्रित हैं, वो आप धीरे-धीरे खुद से करने लग जाएंगे। सीखने की कोई उम्र नहीं होती। आज की कहानी मैं सुनाऊंगा आपको, तो इस कहानी के बीच में ही आप समझ जाएंगे कि असल में कहानी का शीर्षक जो रखा गया है वो क्यों रखा गया है। शीर्षक है खुद से उड़ना सीखें। चलिए शुरू करते हैं हमारे आज की कहानी। कई समय पहले की बात है, एक पक्षी गरुड़ रहता था। उसके दो छोटे-छोटे बच्चे थे। अब इस कहानी को कुछ ऐसे समझें कि आपके पापा थे और आप दो छोटे-छोटे बच्चे हो, या अगर मैं कहूँ कि मैं एक शिक्षक हूँ और मेरे बहुत सारे छोटे-छोटे बच्चे हैं। फिर क्या हुआ, एक गरुड़ ने उन्हीं बच्चों को अपने पीठ पर बिठाया और अपने साथ दूसरे सुरक्षित स्थान पर पहुंचा दिया। वे दोनों दिन भर दाना चुगते और शाम होते ही घर लौट आते। ये जो क्रम है, ये जो प्रक्रिया है, वो काफ़ी दिन चला। कुछ समय बाद जब बच्चे बड़े हो गए तो उनके गरुड़ पिता ने कहा, बच्चों अब तुम बड़े हो गए हो, अपने पंखों से स्वयं उड़ने की कोशिश करो। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको समझाना चाहूँगा कि मैं किस बारे में बात करना चाहता हूँ। जब आप स्कूल में रहते हो, जब आप पहली बार पाठशाला जाते हो, K G one, K G two, first class में जाते हो, तो शिक्षक आपका हाथ पकड़कर आपको लिखना सिखाते हैं, आपका हाथ पकड़ करके आपको कुछ बनाना सिखाते हैं। फिर जब आप आगे के स्कूल में बढ़ते हो तो आपका हाथ पकड़ना तो छूट जाता है, लेकिन हाँ, आपको बोल बोल कर लिखवाया जाता है कि ये लिखिए, स्पेलिंग ये है, ऐसा करिए, वैसा करिए। फिर जब आप कॉलेज में पहुंचते हो तो अब आपकी आदत वो छूट जानी चाहिए कि अब आपको स्कूल की तरह नोट्स दे दिया जाए। अब आप शिक्षक पे ही इस बात के लिए मत डिपेंड रहिए, आश्रय मत रहिए कि वो आपको नोट्स दे दें। अक्सर ये होता है, मैं टीचर हूँ, मुझे पता है। अब आपको ये होना चाहिए कि आपको टीचर ने पढ़ाया तो उसके कई सारे नोट्स आप एडवांस में प्रिपेयर कर लें।
यही कहानी है ना। इसलिए तो गरुड़ ने बोला कि बच्चों, अब तुम बड़े हो गए हो, अपने पंखों से स्वयं उड़ने की कोशिश करो। मेरे स्टूडेंट्स, आप बड़े हो गए हो, अपने दिमाग से खुद अपना कार्य करने की कोशिश करो और ऐसे कोशिश करो कि एक दिन आपके शिक्षक को आपके ऊपर गर्व हो और आपके शिक्षक से ज़्यादा बड़े आप बन जाओ। वो दिन आपके शिक्षक के लिए ज़िंदगी भर का सबसे बड़ा दिन होगा। पर असल में ऐसा होता कितना है? कुछ होते हैं, बहुत कुछ नहीं होते हैं। इस बात पे बच्चों ने क्या जवाब दिया? बच्चों ने उनकी बात पर ध्यान ही नहीं दिया, जैसे आप ध्यान नहीं देते हो। वे आपस में चुपचाप से बातें करने लगे, पिताजी हमें पीठ पर बिठा करके सुरक्षित ले जाते हैं और ले आते हैं, पूरा दिन घुमाते रहते हैं, खाना खिलाते हैं। हम क्यों बेकार में मेहनत करें? हम क्यों बेकार में घूमे फिरें, उड़ें? हम तो पिता के ऊपर आश्रित रहेंगे। लेकिन एक गरुड़ इन बच्चों की इस दुर्बलता को बड़ी सावधानी से देखता रहा। जैसे हम जब बात कहते हैं, बच्चे कुछ सुनते हैं, कुछ बच्चे ध्यान से नहीं सुनते हैं, लेकिन हमको तो सब पता रहता है शिक्षक को। एक दिन जब वे आकाश में उड़ रहे थे, जब दोनों बच्चे अपने पिता के ऊपर बैठ करके घूम रहे थे, तभी गरुड़ ने धीरे से अपने पंख खींच लिए। बच्चे गिरने लगे। जब चेत आई तो पंख फड़फड़ाए, वे गिरते गिरते बचे। पर अब उन्होंने उड़ने की, सीखने की आवश्यकता अनुभव कर ली थी, महसूस कर ली थी। उनको लग गया था कि अगर अब हम प्रयास नहीं करेंगे तो हम तो गिरेंगे। और आपको पता है कि ये बहुत ऊंचाई में उड़ने वाले पक्षी हैं और अगर ऊपर से नीचे गिरे तो फिर हमारा बचना असंभव है। सामने मृत्यु को देख करके उन्होंने पंख फड़फड़ाना सीखा और पंख फड़फड़ाना सीखा तो फिर अब उनके लिए जो असल बात थी वो पूरा कर लिया। शाम को जब बच्चों ने अपने घर में प्रवेश किया तब उन्होंने अपनी माँ से कहा, माँ, आज पंख ना फड़फड़ाए होते तो पिताजी ने बीच में ही हमें मार दिया होता। विडंबना है, पिता की तो हमेशा यही किस्मत होती है कि ताने तो वो खुद ही सुनता है, प्यार तो माँ को मिलता है। पिता ऐसा क्यों करेगा कि उसके बच्चे बीच में मर जाएं, उनके बच्चे गिरे और चोट लगे? ये तो पिता क्या कोई भी व्यक्ति नहीं चाहेगा अपने प्रियजनों के साथ ऐसा। लेकिन अगर ऐसा ना करें तो वो बच्चा सीखेगा कैसे? जहाँ पे आपको ज़रूरत पड़ती है कुछ सिखाने की तो थोड़ा सा अपने दिल पे पत्थर रखना ही पड़ता है। एक शिक्षक अब बच्चों को ये डांटेगा कि अगर आप अपना काम नहीं करेंगे तो मैं आपके मार्क्स काट दूंगा, आपको ये पनिशमेंट दूंगा। लेकिन बच्चे, अरे यार हमारे टीचर ने मेरे नंबर काट दिया, वो बहुत अजीब अजीब की हरकतें करते हैं, हमेशा सिखाते रहते हैं, ये करते रहते हैं, वो करते रहते हैं, फला फला करते रहते हैं। तो बच्चों की नज़रों में जिस तरीके से पिता की इमेज बनी कि पिता तो बीच में ही मार दिया होता, वैसे ही छात्रों के मन में अपने शिक्षक के प्रति ये भावना जगने लगती है कि ये तो हमेशा डांटते रहते हैं, खड़ूस टीचर हैं।
और यकीन मानिए, मुझे पूरा यकीन है कि मेरे जितने भी स्टूडेंट हैं, वो उनमें से आधे से अधिक तो मुझे खड़ूस बोलते ही होंगे, क्योंकि मैंने उनको कई बार डांटा है। और अगर ये खड़ूस बोल रहे हैं तो ये मेरे लिए सम्मान की बात है, क्योंकि मुझे पता है कि अगर मैं खड़ूस नहीं बनूँगा तो उनका भविष्य सुधर नहीं पाएगा। आगे बढ़ते हैं। बच्चों की माँ हंस कर के बोली, बेटे, जो आपने आज तक खुद से नहीं सीखा, वो आज आपको परिस्थिति ने सिखा दिया। जो अपने आप नहीं सीखते, जो स्वावलंबी नहीं बनते, उन्हें सिखाने, समझाने का यही नियम है। बच्चों को माता पिता का सहारा छोड़ करके धीरे धीरे अपना काम स्वयं करने की आदत डालनी चाहिए। इसी में उनकी भलाई है। बच्चों को धीरे धीरे शिक्षक के ऊपर जहाँ तक आवश्यकता हो वहाँ तक निर्भर रहें, उसके बियॉन्ड अगर आपको ज़रूरत है तो वो कार्य खुद करने की कोशिश करें। कोई सवाल है अगर मन में तो पहले उस सवाल का जवाब खुद से खोजने की कोशिश करें। आज के डेट में तो आपके पास बहुत सारे ऐसे साधन हैं जहाँ से आप अपने मन के सवालों का, क्वेश्चंस का, जिज्ञासाओं का आंसर ले सकते हैं। हमारे समय में ये सुविधाएँ नहीं थी। तो आज आपका आपके मन में कोई अगर क्वेश्चंस है तो सबसे पहले उसे ढूंढें, जहाँ से आपके लिए पॉसिबल हो सकता है वहाँ से ढूंढें। कोई ऐसा तरीका ना अपनाए जहाँ पे शॉर्टकट हो। अगर समझ में ना आए तो फिर आप जा सकते हैं, बट आप प्रॉपर प्रोसेस को फॉलो करें। आप खुद से सवालों का जवाब ढूंढें। और हाँ, कंफर्म करने के लिए आप अपने टीचर की मदद ले सकते हैं कि सर मेरे मन में ये सवाल आया था, उस सवाल का जवाब आपसे पूछने के पहले मैंने अपने सामर्थ्य के अनुसार बहुत सारी कोशिश करी और मुझे ये जवाब मिला है। क्या आप थोड़ा सा देखेंगे कि जो मैंने जवाब ढूंढा है वो वास्तव में इस सवाल का जवाब है या इसमें कुछ और सुधार की गुंजाइश है? अगर आप ऐसा करते हैं तो यकीन मानिए आपके शिक्षक को आपके ऊपर बहुत गर्व होगा और आपको वो बताने में सहर्ष ही खुशी का अनुभव करेगा। ये करना आपके लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि जब तक आप अपना कार्य खुद से करने की आदत नहीं डालेंगे आप भविष्य में कभी भी बड़े नहीं बन पाएंगे। काम बड़ा करें शुरू से ये नहीं कह रहा, आप काम वही करिए जो आपसे संभव हो पाता है। छोटी-छोटी बातें ही आगे बड़ी-बड़ी बातों की जननी होती हैं। तो आज की कहानी में मैंने आपको बताया कि खुद से उड़ा कैसे जाए, खुद से उड़ना कैसे सीखें, और खुद से उड़ने के लिए ज़रूरी है कि थोड़ा सा निर्भरता को क्रमशः कम किया जाए और स्वयं में आत्मनिर्भर बना जाए। आशा करता हूं कि जो हमारा पॉडकास्ट का सीरीज़ है, जिसे मैंने शुरुआत आपके लिए नहीं अपने लिए किया है, कि मैं जो चाहता हूं बात करना अपने बच्चों से, वो सीधे-सीधे बात नहीं हो पाती। ना इतना समय उनके पास है, ना सिलेबस के अकॉर्डिंगली समय मिलता है और ना बच्चे इस तरह से इंटरेस्ट लेंगे। तो मैं तो ये मान रहा हूँ कि मेरे सामने मेरे बच्चे बैठे हुए हैं, मैं उनसे बात कर रहा हूँ। अब जिनको सुनने की इच्छा होगी वो सुनेंगे, नहीं तो फिर वो हमेशा की तरह जो भी अपने बिजिएस्ट वर्क होगा उसमें लगेंगे। लेकिन मैं अपने मन की शांति के लिए अपनी बातों को आप तक पहुंचा रहा हूं, ऐसा आभास ही सही इस बात को पूरा करने के लिए। ऐसी और भी कई सारी बातें संडे स्पेशल के रूप में आपके लिए लेकर के आता रहूँगा। अपना ख्याल रखिएगा और हाँ, इस बात पे किसी पे डिपेंड मत रहिए कि वह आपको सिखाएगा, बल्कि इस बात की कोशिश करिए कि आप आज समय से क्या सीखते हैं। नमस्कार, अपना ख्याल रखिएगा।